हेलो मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे प्यारे सिस्टर, इस वीडियो के माध्यम से आप लोग के बीच आपका भाई चंदन एक बार पुनः प्रेजेंट हो चुका है। मेरे प्यारे सिस्टर, आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा खुशी के माहौल होंगे, क्योंकि अब आपके काउंसलिंग की प्रक्रिया यहाँ से शुरू हो गए हैं। अब जितने भी ANM सिस्टर इस में जो फॉर्म अप्लाई किए हैं, सभी को बिल्कुल रूप से अपना ध्यान केंद्रित करना है। BTSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको हर अपडेट देखते रहना है। साथ ही आप लोग को ज़्यादा परेशानी नहीं हो, इसके लिए मैं हूँ ना आपका भाई, इसलिए आपके लिए मैं एक एक पॉइंट को, एक एक छोटी छोटी चीज़ों को कवर करते रहूँगा। इसके लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि कोई भी जानकारी हो तो सब दिन की तरह जैसे मैं पहले से बनाते आ रहा हूँ वीडियो, पहले अपडेट कर देता हूँ, उसी तरह से आपको पहले से मैं जानकारी दे दूंगा। तो सब्सक्राइब करिए चैनल को। और आज आपको मैं कह रहा हूँ, मेरे लिए सब जगह वीडियो को फैलाइए, आप अपना स्टेटस जरूर लगाइए एक बार मेरे लिए, कम से कम 10-20 मिनट के लिए भी, जिससे ये जानकारी उन सभी कैंडिडेटों के पास पहुंचेंगे जिसको जरूरी है, बिल्कुल रूप से जरूरी है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ऑनलाइन आपत्ति दर्ज से संबंधित। वीडियो को पूरा देखिएगा, नहीं तो बीच में छूट जाएंगे और आप लोग मेरा फ़ोन नंबर तो आपके पास होंगे ही, कॉल करने लगिएगा। एक और बात मैं जानकारी दे देता हूं, फिर वीडियो को एकदम कंटिन्यू करूंगा एक एक पॉइंट को। जिन मेरे प्यारे सिस्टर के पास, जिन मेरे प्यारे साथियों दोस्तों के पास मेरा मोबाइल नंबर है, उस पर आप लोग कॉल करते हैं तो कृपया करके कॉल नहीं कीजिए। कॉल करिएगा तो होगा क्या कि मैं मोबाइल नंबर अपने पास हमेशा नहीं रखता हूँ, जब मेरे पास टाइम मिलता है तो ही वो नंबर मेरे पास आता है जो मैं इस चैनल पर दिया हूँ। और मेरा स्टाफ, जो मैं एक स्टाफ रखा हूँ, उनके पास मोबाइल रहते हैं तो वो आपको मेरे से बात नहीं करवाएंगे, क्योंकि हमेशा हम नहीं रहते हैं, हम भी नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो कहीं न कहीं बिजी रहते हैं, तो आपका फ़ोन हम अटेंड नहीं कर पाते हैं। इसलिए फ़ोन नहीं करिएगा तो बेस्ट होगा। आप लोग मैसेज कर दीजिएगा, मैसेज कर दीजिएगा तो हो सके आपके जवाब मिल जाएंगे। और सबसे जल्दी जवाब लेना चाहती हो ना या चाहते हैं ना, तो कमेंट करिएगा, कमेंट पर तुरंत जवाब आपको मिल जाएगा, क्योंकि कमेंट हमारे टीम, हमारे जो स्टाफ है, हमारे जो टीम है, वो देखते रहते हैं कमेंट को, और यहाँ पर जानकारी आपको जल्दी मिल जाएंगे। हम भी कमेंट को देखते रहते हैं, क्योंकि कमेंट देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है, उसका जवाब हम लोग जल्दी से जल्दी यहाँ से दे देते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे। वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं।
चलिए आपत्ति दर्ज से संबंधित, यहाँ से आप लोग बिल्कुल रूप से सुनते रहिएगा। आपत्ति दर्ज क्या होता है इस बात को समझिए। देखिए, आप जितने भी फॉर्म अप्लाई किए, अब सारे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर दिए। अप्लाई करने के बाद सभी फॉर्म को चेक किया गया। चेक करने के बाद डिपार्टमेंट अपनी तरफ से चेक किए, आप तो फॉर्म अप्लाई कर दिए, आपको जो जो चीज़ भरना था, जो मार्क, जो डिटेल्स, जो जाति, सारा कुछ भर दिए। डिपार्टमेंट उसे अपनी तरफ से स्क्रूटनी किए, स्क्रूटनी जो लिखा हुआ यानी कि अपने तरफ से चेक किए। चेक करने के बाद उन सारे डिटेल्स को एक बार पुनः वेबसाइट पर डाला जा रहा है। अब वेबसाइट पर डालेंगे इसलिए क्योंकि डिपार्टमेंट तो चेक कर लिया, अब उसमें क्या फेर बदल किए हैं उस चीज़ को दिखाना तो जरूरी है, तभी तो आप लोग समझ पाइएगा। इसीलिए डिपार्टमेंट उस चीज़ को वेबसाइट पर अपलोड कर रहे हैं और आप लोग इसे देख पाएंगे। कितने दिनों के लिए? तो 10 दिनों के लिए, 7 मार्च से 17 मार्च तक, इस बीच में आपको देख लेना है। देखेंगे उस सारे डिटेल्स को कि आपने जो फॉर्म भरने टाइम में जो डिटेल्स डाले थे, ठीक है, गौर से सुनिएगा, जो डिटेल्स आपने फॉर्म भरने टाइम में डाले थे और उसको चेक करने के बाद वेबसाइट पर अपलोड किया गया है, उसमें कोई परिवर्तन तो नहीं किया गया। अगर परिवर्तन किया गया है तो आप लोग उसके लिए आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। आप लोग बता सकते हैं कि सर हमने ये डिटेल्स पहले डाले थे, मेरे पास ये प्रूफ देख लीजिए, पहले फॉर्म में हमने ये डाले थे और अभी ये परिवर्तन हो गया है, कृपया करके इसे सही करने का कोशिश करें। तो आपकी आपत्ति देखे जाएंगे और उस पर विचार करके अगर वो सुधार लायक होंगे तो उसे सुधार किया जाएगा, उसे देखा जाएगा। इस बीच में आप लोग नया चीज़ कुछ नहीं कर सकते हैं। नया चीज़ कहने का मतलब क्या है, जैसे कि आप लोग कमेंट करते आ रही हो या बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर मैं जाति प्रमाण पत्र बदल दूंगा, जाति प्रमाण पत्र नया लगाऊंगा, मैं कास्ट को सही कर दूंगा, मैं ये करूंगा। तो नया कुछ नहीं कर सकते हैं। पहले जो आपने कर दिए उसी टाइम में बोला गया था और सुधारने का मौका भी दिया गया था, जो कर दिए हैं उसी चीज को वो चेक करके पुनः अपलोड किया, उसको आप लोग को देखना है। उसमें अगर फेर बदल हुआ होगा, उसमें कुछ उल्टा पुल्टा हुए होंगे तो आप उसको आपत्ति दे सकते हैं और उसे सही करवा सकते हैं। तो आपने इस चीज़ को समझ गए होंगे, हमें लगता है। अब आपत्ति दर्ज करने के टाइम में आपका वेबसाइट पर पोर्टल खोल दिया जाएगा। वेबसाइट पर जैसे ही पोर्टल खुलेगा तो आपका registration number, registration number, date of birth, सुनते जाइएगा, registration number, date of birth, आपका मोबाइल नंबर, वहाँ पर सारा चीज़ ज़रूरत पड़ेगा। इन चीज़ों को अपलोड करके आप उसको खोल लीजिएगा और सारे चीज़ को देखेंगे। मैं आपको एक जानकारी दे देता हूँ, सात मार्च से सत्रह मार्च के बीच आपत्ति दर्ज होंगे, सारा चीज़ देखा जाएगा। इस बीच में सारे कैंडिडेट क्या करिएगा कि जल्दीबाजी में कोई काम नहीं करिएगा। जैसे सात मार्च को ओपन होगा तो सात मार्च को कोई मत करिएगा, सात मार्च को छोड़ दीजिएगा। आठ नौ दस इन तीन चारों दिन में करिएगा, बीच के डे में करिएगा, जिससे कि क्या होता है कि शुरुआत के दिनों में वेबसाइट में भी कुछ एरर होते हैं। आपको शायद एक चीज़ याद होंगे, ऑनलाइन ANM का जब फॉर्म स्टार्ट हुआ था तो शुरू में बहुत दिक्कतें आ रही थी, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट का नाम नहीं था, अलग अलग मार्क भरने के लिए नहीं था। बाद में याद कीजिए, हम सबसे पहला व्यक्ति हैं जो इस चीज़ को लेकर के कंप्लेन किए थे। जब आपके द्वारा मुझे जानकारी मिला, बहुत सारे कैंडिडेट भी जानकारी दिए कि सर ऐसी ऐसी बात आ रही है सॉफ्टवेयर में, तो सबसे पहले जानकारी हम डिपार्टमेंट को दिए थे ईमेल के माध्यम से, जाकर के मिल के, कॉल के माध्यम से। और दो दिन के बाद सबसे पहले हमने आपको जानकारी दिए थे कि आपको इन चीज़ों को सही कर दिए जाएंगे, और तुरंत उसको सही किया गया था दो तीन दिन में, और सबसे पहले अपडेट भी हम दिए थे। इसलिए मैं आपको जानकारी दे रहा हूं और सतर्क कर रहा हूं कि सात मार्च को ओपन होगा तो ऐसा नहीं कि सात मार्च को शुरू कर दिए, उस दिन वेबसाइट कहीं बिजी हो, कुछ एरर हो, तो जल्दीबाजी में आपका कुछ गड़बड़ ना हो जाए। दस दिन का टाइम है, दो से चार मिनट आपको सही करने में या उसे देखने में लगेंगे, तो आप लोग परेशान मत होइएगा। जिन कैंडिडेटों का सब कुछ सही होगा, कोई नहीं गलती लगते होंगे, कोई परिवर्तन करने योग्य नहीं होगा, कोई आपत्ति नहीं दिए देने होंगे, तो उन चीज़ों में आप लोग छेड़खानी मत करिएगा, उसको ओके करके आगे बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि उसमें आप अपना माइंड लगाने लगेगा कि जो भी पहले से है उसे भी सही करने के चक्कर में गलती कर दीजिएगा। तो इन चीज़ों का आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब दिखा, अब बात करते हैं। अब यहाँ पर एक बात, यहाँ पर ये मैं खुद कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन उम्मीद रखिए कि ऐसा ही होगा जैसा थोड़ा सा मुझे जानकारी मिला है। यहाँ पर उन सभी कैंडिडेटों का ये कंफर्म नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इनके बा-, इस चीज़ के बारे में मुझे हिंट मिला है, इसलिए मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। यहाँ पर बताया जा रहा है कि सभी कैंडिडेटों का आपत्ति के लिए यहाँ पर फॉर्म अपलोड नहीं किए जाएंगे। जैसे कि काउंसलिंग के लिए तीस हजार, तीस हजार और कितना हो गया, सात सौ नौ है ना, तो इसको गुना कर दीजिए तो नौ तिया सत्ताईस और सात तिरी इक्कीस, इक्कीस सौ सत्ताईस यानी कि बत्तीस हजार सत्ताईस कैंडिडेट का ही फॉर्म अपलोड होगा, जिन कैंडिडेटों को काउंसलिंग में बुलाए जाएंगे, ऐसा जानकारी आ रही है। अब देखने योग्य बात होगा सात मार्च से कि क्या सभी कैंडिडेटों का आते हैं या नहीं, लेकिन जिन कैंडिडेटों को काउंसलिंग के लिए स्क्रूटनी किए होंगे, काउंसलिंग के लिए बुलाए होंगे, उन सारे कैंडिडेटों का बिल्कुल रूप से यहाँ पर अपडेट होंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्योंकि ट्विटर वाले में भी ऐसा हुआ था, ट्विटर का जब यहाँ पर अपडेट लेने के लिए, आपत्ति लेने के लिए फॉर्म को पोर्टल पर जब ओपन हुआ था तो उसमें भी उन्हीं कैंडिडेटों के यहाँ पर जानकारियाँ शेयर किया गया था सुधार करने के लिए या फिर आपत्ति करने के लिए कहिएगा, तो जो कैंडिडेट को काउंसलिंग में बुलाए गए थे, तो हो सकता है कि इसमें भी वैसा ही फंडामेंटल आए, लेकिन अब ये सात मार्च को कंफर्म होंगे। तो मैंने जो कहे आप शायद समझ गए होंगे, उस बात को ध्यान रखिएगा, हड़बड़ी में गलती से नहीं करिएगा। कोई नया चीज़ इसमें नहीं होगा। नया चीज़ कहने का मतलब पुनः बता देता हूँ, कोई आप लोग नया मार्क नहीं डाल सकते हैं, नया ईस्वी उसे नहीं सुधार कर सकते हैं, उसमें आप नया कुछ नहीं कर सकते हैं। जो पहले से अपडेट है उसी को चेकअप होकर के आया है, उसी में आप लोग को देखना है। हाँ, अगर आप लोग बहुत ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनका अगर लगता होगा कि मुझे यहाँ पर गलतियाँ बहुत ही ज़्यादा है, मुझे सही करना है, तो एक बार रिक्वेस्ट डालिएगा। रिक्वेस्ट, अगर रिक्वेस्ट आपके मान्य हो गए तो सही हो जाए तो हो जाए, इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर रिक्वेस्ट आपके मान्य नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आपके मार्क अच्छे होंगे तो आपके काउंसलिंग में ज़रूर बुलाए जाएंगे। कट ऑफ को लेकर के आप लोग परेशान हैं कि कैसे होगा, कितना मार्क आएंगे, तो कट ऑफ वाला वीडियो मैंने अपलोड किया हूँ, वो संभावित कट ऑफ है, शायद उसे आप लोग देखिएगा, समझिएगा। और आपको सात मार्च का लिंक ओपन होगा, माई लाइव आकर के एक तो स्टूडेंट मुझे अपना कमेंट कर दीजिएगा, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर मैं चेक करके, या नहीं भी कमेंट करिएगा कोई बात नहीं, मेरे पास डाटा है पहले से बहुत सारे कैंडिडेटों का, हम उस डाटा को चेक करके जब मैं पूरी रूप से तैयार हो जाऊंगा तो मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा कि अब सही से काम कर रहे हैं, अब आप लोग शुरू कर दीजिए, तो आप लोग शुरू कर सकते हैं, या फिर आप लोग भी चेक कर लीजिएगा, फिर आप लोग शुरू कर सकते हैं। ठीक है, गड़बड़ी नहीं करिएगा, पुनः रिक्वेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि एक से दो बार आपको मौका मिलेंगे, बार बार मौका नहीं मिलेंगे। सात मार्च को मैं आऊँगा इसको लेकर के इस चीज़ के बारे में, और आपको पूरी जानकारी दूंगा एक एक करके। जब लिंक ओपन होंगे तो और क्लियर तरीके से छः के शाम तक आपका ऑफिशियल नोटिस वेबसाइट पर भी आ जाएंगे। वेबसाइट पर जो ढूंढ रहे हैं परेशान मत होइए, आपको छः को शाम तक बिल्कुल रूप से आ जाएंगे। ठीक है, चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, bye bye.